गाइस फाइनली सैमसिंग ने अपना गलेक्सी M30S लोंच कर दिया जिसका प्राइज रखा गया है लगबग 14,000 रुपे और इसी प्राइज में हमें मिल जाता है रिल्मी 5 प्रो जिसका प्राइज भी लगबग से में दोनी फोन में आज हम करने वाले कंपैरिसन जानेगी कौन सा फोन होने वाला है बेस्ट आपके लिए अगर हम सबसे पहले बात कर ले दोनी फोन के डिस्पले की तो हमें M30S में 6.4 इंची की और वहीं पर 5 प्रो में 6.3 इंची की एक डिस्पले मिल जाती है यहीं पर M30S में ह में IPS LCD देखने को मिल जाती है M30S के expect ratio भी ज्यादा है 20.9 ratio है वहीं पर Realme 5 Pro में हमें cable 19.5.9 के expect ratio देखने को मिल जाते है तो overall बात करें तो screen के मामले में M30S आगे निकल जाता है बात कर लेतें दोनी phones के performance की तो यहां यहां पर M30S में हमें Xeno 9611 मिल जाता है जो कि 10 nm वर्क करता है वहीं पर 5 Pro में Snapdragon 712 मिल जाता है सेम 10 nm वर्क करता है ग्राफिक्स में M30S में Mali G72 MP3 देखने को मिल जाते है वहीं पर Realme 5 Pro में हमें 616 latest देखने को मिल जाते हैं बात कर लेते हैं उपरेटिंग सिस्टम की तो यहां पर M30S में 9.0 Pi देखने को मिल जाते है साथ में One UI की स्पोर्ट वहीं पर हमें Realme 5 Pro में हमें 10.0 देखने को मिल जाएगा अपडेट में साथ में हमें Color OS 6 देखने को मिल जाता है अगर हम प्रफॉर्मेंस की बात करें गेमिंग की बात करें तो Realme 5 Pro काफी आगे निकल जाता है लागे क्राइट में वी शेप का ड्म देखने को मिल जाता है वहीं पर फ्रंट में हमें V शेप का extends मेगा पिक्सल का वाट viewpoint देखने को मिल जाता है No doubt Realme 5 Pro आगे निकल जाता है M30S से कैमरे की मामली में आगे बात कर लेते हैं दोनी फोंस की बैटरी की तो यहाँ पर भी काफी बड़ा डिफरेंस है M30S में हमें बहुत ही बड़ी बैटरी 6000 की MH की बैटरी देखने को मिल जाती है जो कि आते है 15 बार के फास्ट चार्जिंग के साथ वहीं पर Realme 5 Pro में 40-35 MH की बैटरी मिलती है साथ में हमें मिल जाता है Wook 3.0 और 20 बार का फास्ट चार्जर तो यहाँ पर No doubt Galaxy M30S काफी आगे निकल जाता है comparison to Realme 5 Pro से बैटरी के मामले में तो अगर आपको गाइस वीडियो अच्छी लगते है तो प्लीज इस वीडियो का लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए थैंक्यू गाइस पर वाचिंग